दोस्तों 33 वर्कर का ग्रुप रोज़ाना ज़मीन से 2300 फीट नीचे काम करने आया करता था। ये लोग जिस माइन में काम कर रहे थे, उस माइन की लंबाई चंगाई टावर से भी लंबी थी। इस माइन में नीचे ज़मीन के अंदर जाने का एक ही रास्ता था और बदकिस्मती से वापस आने का भी। जिस माइन के बॉटम पे ये 33 वर्कर्स काम कर रहे थे, वहाँ का टेम्परेचर बहुत ही हाई और ऑक्सीजन बहुत ही कम था। इस माइन में कुछ दिन इन 33 वर्करों के तो ठीक से बीते और काम भी बहुत ठीक से चल रहा था, लेकिन इस माइन में इन 33 वर्करों के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से इस माइन ने इन 33 वर्करों की ज़िंदगी बदल कर रख दी। दोस्तों वी एम फोर फैक्ट की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, वो दिन था 5 अगस्त 2010 का, जो कि चिली के एटाकामा डिजर्ट के बीचों बीच एक माइन पर कॉपर और गोल्ड की माइनिंग का काम चल रहा था। ये माइन एस जे यानी सन जोसेस के नाम से जानी जाती थी, जिसे एक प्राइवेट कंपनी द्वारा ऑपरेट किया जा रहा था। इस माइन का बॉटम 2300 फीट नीचे था, जो कि नीचे जाने का रास्ता राउंड ऑफ़ राउंड होकर जा रहा था, जिसे आप स्पार्लर ट्रैक भी बोल सकते हैं। और इन वर्कर्स को इस माइन के बॉटम पर एक जीप से पहुँचाया जाता था। 120 साल पुरानी इस माइन में ऑक्सीजन न मिलने पर 30 से 40 वर्कर अपनी कीमती जान गंवा देते थे। और 5 अगस्त 2010 में भी इस माइन में 33 वर्कर्स मौजूद थे, जो कि दोस्तों अच्छे तरीके से काम कर रहे थे। माइन में जिस जगह ये वर्कर काम कर रहे थे, उस जगह माइन में एक क्रैक पड़ने की वजह से उन 33 वर्करों के साथ उस माइन में एक बहुत बड़ा हादसा हो गया। एक बहुत बड़ा उस माइन का हिस्सा टूटकर गिर गया और बदकिस्मती से ये हिस्सा आने वाले रास्ते पर टूटकर गिर गया था। आने और जाने वाले रास्ते को इस हिस्से ने पूरी तरह ब्लॉक कर दिया था और इस हिस्से को हटाना किसी भी सूरत में मुमकिन नहीं था। हादसे की वजह से इन 33 वर्करों में से किसी को भी कोई नुकसान नहीं पहुँचा और न ही किसी को चोट लगी थी। लेकिन ये सारे वर्कर्स उस समय ऐसी पोजीशन पर खड़े थे, ना ही ये 2300 फीट की माइन से बाहर निकल सकते थे और ना ही उन लोगों के पास खाने के लिए ज़्यादा सामान था और ना ही उनके पास किसी से कांटेक्ट करने का ज़रिया था। और इस माइन में चारों तरफ़ फंस जाने से ना ही वहाँ इतना ऑक्सीजन मौजूद था। उन 33 वर्करों के लिए ये कुछ ऐसा था जैसे मानो किसी ने उनको कब्र में दफन कर दिया हो, वो भी ज़िंदा, जो माइन इन 33 वर्करों का मौत का कारण बन सकती थी। लेकिन इस माइन से इन 33 वर्करों को 69 डेज़ में ही किसी हैरत अंगेज तौर पर इन सभी 33 वर्कर को सही सलामत बाहर निकाल लिया गया। दोस्तों, सोचने की बात तो यह है कि आखिर ये मुमकिन कैसे हुआ? एक वक्त का खाना ले जाने वाले 33 वर्कर्स 69 डेज़ तक ज़िंदा कैसे रहे और कैसे इतने कम ऑक्सीजन में इन लोगों ने गुजारा किया? जिस माइन को खोदने के लिए 120 साल का वक्त लगा, उस माइन को 69 डेज़ में खोदकर माइन के बॉटम में फंसे 33 वर्कर को सही सलामत निकाल लेने में इंजीनियर की टीम को इतनी मुश्किलों का सामना करना पड़ा होगा। ये सब जानने के लिए आपको हमसे मिलना होगा इसके भाग टू में। देखना ना भूलें।